द्रिश्टी आईएस के डेली करण न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है डेली करण न्यूज में चर्चा का विशे है SDG इंडिया इंडेक्स 2020-21 नीती आयोग ने हाल ही में सतत्विकास लक्षे यानि SDG इंडिया इंडेक्स 2020-21 लांच किया है इस इंडेक्स में केरल ने 75 के स्कोर के साथ अपना पहला स्थान बरकरार रखा है हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडू दोनों ने 74 के स्कोर के साथ दूसरा स्थान हसिल किया है इस साल के सूचकांग में बिहार, जारखंड और असम सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्ये रहे SDG India Index 2021 इस सूचकांग का तीसरा संसकरण है यह इंडेक्स राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों की प्रगती का मुल्यांकन, सामाजिक, आर्थिक और परियावर्णिय मापदंडों पर करता है SDG India Index का विकास संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से किया गया है यह सूचकांग सतत्विकास लक्षियों की दिशा में राष्ट्रिया और उप राष्ट्रियस तर पर देश की प्रगती को मापता है SDG India Index के पहले संसकरण यानि 2018 से 19 में 13 गोल्स, 49 टार्गेट्स और 62 इंडिकेटर्स को शामिल किया गया था इसके दूसरे संसकरण में 17 गोल्स, 54 टार्गेट्स और 100 इंडिकेटर्स शामिल थे इस बार के संसकरण में 17 गोल्स, 70 टार्गेट्स और 115 इंडिकेटर्स शामिल है SDG का गठन एक अपूतपूर परामर्ष प्रक्रिया के माध्यम से किया गया है जिसमें 2030 तक 17 गोल्ड और 179 संबंधित टार्गेट्स हासिल किये जाने हैं जिसमें 20 गोल्ड प्रवाद रहे जाने हैं जाने हैं रिल्ड लगे जाने कैसी तर इल्ड लगे जाने हैं